मोदी सरकार की तरफ से जारी किए गए टोटल lockdown को अब कुल मिलाकर एक महीना और एक दिन हो चुका है, जहां एक तरफ पूरे विश्व भर में जहां हाहाकार मचा हुआ है कोरोना वायरस के प्रकोप से, तो वहीं दूसरी तरफ भारत में जो टोटल lockdown को अब इतना लंबा समय हो चुका है, उसके चलते लगातार सभी जगहों पे देश में लेकर हर जगह, चाहे वो राजधानी देहरादून में भी हो, सब जगह पूरी तरह से सन्नाटा हो रखा है और सब जगह रास्ते जो आम दिनों में पूरी तरह भरे हुए होते थे, जहां पर बहुत लंबे समय तक चक्का जाम लगा रहता था, अब उन जगहों पर अब खाली रास्तों के अलावा अब कुछ नज़र नहीं आ रहा है। और इस वक्त यहाँ पर मैं अभी मौजूद हूँ राजधानी देहरादून के mussorie डाइवर्जन पे, जो यहाँ पर mussorie के लिए यहाँ से mussorie, टिहरी, उत्तरकाशी और यहाँ तक कि हाथी पाँव और अन्य जगहों के लिए भी, जैसे सुरकंडा देवी यहाँ का बहुत प्रसिद्ध मंदिर है, उनके लिए भी यहाँ से रास्ता जाता है। अब यहाँ पर मेरे पीछे की तरफ देख सकते हैं कि यहाँ मेरे ठीक दाहिनी तरफ ही रास्ता जाता है, ये आगे जाकर यहाँ से कुठाल गेट के लिए, जहाँ पर आईटीबीपी के सारे जवानों की ट्रेनिंग होती है। इससे कुछ कुछ दूरी पर यहाँ से आईएएस अधिकारियों के ट्रेनिंग सेंटर भी है। तो यहीं से आगे ये रास्ता आगे जाकर mussorie के लिए निकलता है, जो मेन mussorie का रास्ता है। और यहीं अगर दूसरी तरफ अगर देखें, अगर बाईनी तरफ, तो ये रास्ता सीधा जाकर आगे की तरफ साई मंदिर और ओल्ड mussorie और हाथी पाँव के लिए ये रास्ता निकलता है। तो ये एक तरह से ये एक मीटिंग पॉइंट है, क्योंकि दोनों तरफ से ये रास्ते लगभग एक ही जगह पर जाकर मिलते हैं। और यहाँ पर जहाँ आम दिनों यहाँ पर पर्यटकों की और यहाँ तक कि यहाँ पर कुछ दूरी पर मैक्स हॉस्पिटल भी है, तो यहाँ पर जहाँ आम दिनों में बहुत ज़्यादा भीड़ लगा करती थी, लेकिन अब यहाँ पर सिर्फ अस्पताल प्रशासन के लोगों का ही यहाँ पर आम तौर पे आना जाना देखने को मिल रहा है। और इस वक्त अभी दोपहर के करीब दो बज चुके हैं, तो यहाँ पर लोगों को आना जाना बहुत ही कम है। तो अब जिस तरफ मैं यहाँ पे खड़ा हो रखा हूँ, तो मेरे ठीक सामने आप देख सकते हैं यहाँ पे बसों की भी चेकिंग हो रही है। और ये रास्ता यहीं से अगर हम आगे सीधे तरफ अगर देखें तो सामने साइन बोर्ड भी लगा हुआ है। तो मैं अपने कैमरा पर्सन से कहना चाहूँगा कि ऊपर साइन बोर्ड की तरफ दिखाएं, तो आप देख सकते हैं कि यहाँ पर ये रास्ता आगे जाकर देहरादून का जो मुख्य शहर वाला हिस्सा है उस पर जाकर ये मिलता है। और ये रास्ता आगे जाकर हरिद्वार, दिल्ली के लिए मिलता भी है। और यहीं से ये रास्ता आगे जाकर सहारनपुर और ऋषिकेश के लिए भी निकलता है। और मुख्य जगह, मुख्य रूप से ये जगह mussorie डाइवर्जन है, क्योंकि ये रास्ता मुख्य रूप से mussorie के लिए निकलता है। और यहाँ पर देहरादून के जो टूरिस्ट प्लेस हैं, जो पर्यटक स्थल है, जिनमें से एक है मालसी डियर पार्क, उसके लिए भी ये रास्ता यहीं से निकलता है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि ये रास्ता एक तरह से सेंटर पॉइंट कह सकते हैं mussorie से देहरादून को जोड़ने का, क्योंकि यहीं पर जो पर्यटक स्थल हैं वो भी यहाँ पर देखने को मिलते हैं। लेकिन अब ये रास्ता पूरी तरह से खाली है। बात करें अगर पुलिस की सुरक्षा की, तो यहाँ पर आप ठीक मेरे सामने की तरफ अगर देखें तो वहाँ पर आप देख सकते हैं कि पुलिस प्रशासन के जो लोग हैं वो यहाँ पर गाड़ियों को चेक कर रहे हैं। हालांकि अभी जब हम, हम यहाँ पर मौजूद है तो यहाँ पर इस वक्त यहाँ पर आमतौर पे सिर्फ सरकारी विभाग के लोग हो गए या अस्पताल के लोग हो गए, क्योंकि यहाँ से कुछ दूरी पर मैक्स हॉस्पिटल है, तो उसी से जुड़े लोग यहाँ पर देख रहे हैं, दिख रहे हैं। और जो भी कोई व्यक्ति यहाँ से गुजर रहा है उसकी पूरी चेकिंग हो रही है, उसकी गाड़ी यहाँ पर चेक हो रही है, उनका पूरा परमिट यहाँ पर मांगा जा रहा है। और जब उनकी परमिट, उनका परमिट का पूरा वेरिफिकेशन हो जा रहा है, तब उनको यहाँ से जाने की परमिशन दी जा रही है।
तो यहाँ पर हम देख सकते हैं कि प्रशासन ने अपनी तरफ से बहुत ही सतर्कता से यहाँ पर काम कर रही है। और यहाँ पर अगर मैं एक और चीज़ आपको दिखाना चाहूँगा, ठीक मेरे सामने की तरफ अगर आप देखें तो नगर निगम ने इस बात पर बहुत गंभीरता से काम किया। तो मेरे ठीक सामने आप देख सकते हैं एक बैनर लगा हुआ है। मैं अपने कैमरा पर्सन से कहना चाहूँगा कि उस बैनर की तरफ दिखाया जाए तो उस बैनर में कोरोना वायरस के संक्रमण को लेकर लिखा हुआ है। इसमें मुख्यमंत्री जी की तरफ से मैसेज दिया हुआ है, उसमें लिखा हुआ है कि कोरोना वायरस संक्रमण बिल्कुल भी ना घबराएं, सतर्कता ही बचाव है, सावधानी बरतें और अफवाहों पर ध्यान न दें। उसके साथ वहां पर उसके नीचे की तरफ अगर आप देखें तो उसमें हेल्पलाइन नंबर भी लिखा हुआ है और उसके साथ साथ कोरोना वायरस से बचने को लेकर किस तरह के सेफ्टी मेजर्स आपको लेने हैं उसके बारे में भी बहुत अच्छी तरह संक्षिप्त में दिया हुआ है। और सिर्फ उसी तरफ नहीं, अगर उसके ठीक पीछे वाले बैनर की तरफ देखें तो वहां पर नगर निगम की तरफ से एक बैनर लगा हुआ है, उसमें भी कोरोना वायरस से बचने के पूरे दिशा निर्देश दिए हुए हैं। और यहाँ पर साफ तौर पे पता लग रहा है कि सरकार इस पर बहुत ही गंभीरता से काम कर रही है, लगातार लोगों को प्रचार कर रही है कि कोरोना वायरस से बचें क्योंकि इसका प्रकोप जानलेवा साबित हो सकता है। अगर आपने क्वारंटीन और सोशल डिस्टेंसिंग इन दोनों का अगर पालन नहीं किया तो आप साफ तौर पे मौत को दावत दे रहे हैं। और ये आगे जाकर इस प्रकोप के बढ़ने से लगातार ये महामारी अगर और विशाल रूप लेती गई तो ये फिर कहीं ना कहीं हमारी मौत का बहुत बड़ा कारण बन सकता है। अब यही देखना है कि मोदी सरकार की तरफ से जो कड़े स्टेप लिए गए हैं, जो एक कड़े कदम उठाए जा रहे हैं कोरोना वायरस की इस कड़ी को तोड़ने के लिए, वो किस तरह आगे जाकर कोरोना वायरस के आंकड़ों को गिराने में काम करता है। देहरादून से कैमरा पर्सन गौरव पंत के साथ मानव डोभाल।